हुल स्थाए लौन स्कार्प्राइस बीडियक दोस्तों मेरा नाय बुलोग में आप मोताना चाहता हूं कि में एग नहां जाल में आया हूं आप लोगों दिखाने के लिए आप लोगों बहुत अच्छा लगेगा देखने के लिए आप लोग मेरा वीडियो पर बने रही है आज का वीडियो होने बला है विश्णु भगवान का श्टेचू को उपर में और ये बेंगलोर में है दोस्तों ये श्टेचू ये देख रह का देख सकते हैं दोस्तों यह जो बड़ा सा क्रेन देख रहा है जो विश्णु भगवन का स्टेच्व को लोट करके लेखे आ रहा है यह गाड़ी का चक्का 240 चक्का है मतलब 240 इसका टाइर है इतना इतना बजन है यह मूर्थी का बतन बताया जा रहा है कि 240 टन का बजन है और यह मूर्थी बहुत पुराना मूर्थी है 75 years यह world मुर्थी है बहुत पुराना है और इसको लाने के लिए सुनने में हा रहा है कि आप मैं गूगल में भी कुछ चेक किया तो गूगल में कि बोल रहा है कि यह मुर्थी तामिल अडू से बेंगलोर आने तक 2 साल लग चुके दोस्तो 2 साल यह मुर्थी इजीपुरा में आने के लिए तामिल अडू टू बेंगलोर यह मुर्थी दोस्तो 2019 में पहुचा लेकिन अभी तक इसको रेडी ने हुआ यह मुर्थी तीन पार्ट में बढ़ चुके हैं यह उपर वाला जो साप का जो है डिजाइन वो अलग सा उसका मुँ अलग सा और नीचे भाग दूसरा अलग अलग सा तीन पार्ट में इसको बनाया जा रहा है और यह मुर्थी है 108 फीट उचाई है दोस्तो 108 फीट और देखो सहर में तो आप लोग को मालमी होता है कि इतना छोटा जगा में इतना बड़ा सा मुर्थी ले के आना बड़ा मुश्किल होता था और यह मुर्थी तामिलाडू टू बैंगलोर अप लोग को बताना चाहता हो दोस्तों आप लोग सोख हो जाएंगे इसको जैसे किर्टन भजन करते करते ही लाया जा रहा है इसलिए इसको लाने में इतना दिन लग गया दोस्तों आप लोग आगर इधर आएंगे तो आप लोग को इचीपुरा विश्नु टेंपल बोलके आप लोग टाइपिंग कीजिए तो डाइरेक्ली आप लोग को यहां का लोकेशन दिखाए देगा आप लोग आराम से यह जगा में आके आप लोग अपना दर्सन कर सकते हैं लेकिन एक बात बोलना चाहता हूँ कि अभी तक ही यह मूर्ती कॉंपलिट अल्रेडी हो जाएगा उस दिन में दूसरा एक वीडियो बनाऊँगा और आप लोग को दिखाने के लिए कोशिस करूँगा कि बेंगलोर का इजीपुरा सिकनिल के पास में एसे एक सांदार बहुत खुबसरत एक स्टेचू है बिष्णु भगवान का मूर्ती है जो इतना बड़ा सांदम भयांकर भयांकर से भयांकर देखने के लिए आप लोग क्या बोलूँ क्या बोलूँ क्या बोलूँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो के लागसस्तो कर दो कर दो हुआ हुआ है